हालो स्टुडेंट्स वेल्कम तो दिस चैनल आम यूर मैक्स टेचर तुड़े हम क्लास 10th सीबीसी एंसियाटी बुक चैप्र क्वाडिटिक एक्क्विशन्स एक्सरसाइस 4.3 इंट्रोडक्शन पार्ट को यहां पर समझेंगे अच्छे से ठीक है तब ही हम एक्सरसाइस को अच्छे से सॉल्व करता हैंगे उसके सारे क्वेस्चन को इजली सॉल्व करता हैंगे तो यह जो आपकी एक्सरसाइस 4.3 है हम यहां पर सिखेंगे कि हम किसी भी क्वाडिटिक एक्क्वेशन को का अप्लाई करके कैसे सॉल्व कर सकते हैंगे तो आपकी जो क्वाडिटिक एक्क्वेशन की जनरल पॉर्म होती है यह आपकी एक्सक्वेशन की जनरल पॉर्म होती है हमें क्वाडिटिक एक्सक्वेशन को यहां पर सीखना है तो मैं एक एक्सामपल ले लिता हूँ आपकी बुक का ही एक्सामपल है 3x2-5x2-0 यह आपका एक्सामपल ले जो आपकी बुक से ही है तो यह आपकी एक्सामपल है इसमें हम कंप्लिटिक एक्सक्वेशन को पगाना सिखनेंगे ठीक है बस यह एक्सामपल यह जो मैथड ही है सिर्फ 3 स्टेप का ही होता है ठीक है तो हम इसे 3 स्टेप में सीख लेंगे यह आप तो फिर्स स्टेप आपका जो होगा फिर्स स्टेप ठीक है क्या होगा यहां पर फिर्स स्टेप में आपको करना यह है कि यह जो क्वाडिटिक एक्क्वेशन आपकी गिवन है इसका जो x square का coefficient होता है this is a ठीक है यह आपको one के equal करना है ठीक है make a equals to one ठीक है हमें a को one के equal करना है यहाँ पर देखें three है और इस three को one के equal करने के लिए क्या करेंगे हम इस equation में three से divide कर देंगे right तो divide कर दिजिए भी देखें आपका जो equation है three x square divide करेंगे हम three से minus five x by three से divide करेंगे plus two by three से यहाँ पर इसको divide करें इस equation को तो अभी देखें three से three cancel out यहाँ से आपका only x square minus five by three x plus two by three equals to zero ठीक है first step में सिर्फ हमें x square के coefficient को one के equal करना होता है first step आपको बहुत ही अच्छे से समझ में आगे होगी ठीक है second step देखें क्या करना होता है आपको second step में आपका जो यह x का coefficient होता है ठीक है यहाँ पर अगर आप general form से compare करेंगे तो x का coefficient b होता है तो यह जो b होता है आपका b इसका half ठीक है यानि कि x के coefficient का square को हम add कर देंगे and subtract कर देंगे ठीक है अब लिखें second step आपकी add and subtract b by 2 whole of square ठीक है हम x के coefficient का half का whole of square add और subtract करेंगे इस equation में तो यहाँ पर देखिए आपके x का जो coefficient है वह 5 by 3 है तो 5 by 3 है इसका half करना है तो 2 से divide कर देंगे इसको 5 by 3 to the 6 ठीक है इसी का whole of square हम इस equation में add भी करेंगे and subtract भी करेंगे तो आपकी equation हो जाएगी first two steps को हम वैसे ही note down कर लेंगे x square minus 5 by 3 x अभी यह जो 5 by 6 है plus 5 by 6 all of square minus 5 by 6 all of square and आपकी जो step चल रही होगी constant plus 2 by 3 equals to 0 वैसे ही से हम note down कर लेंगे ठीक है यह आपकी second step है third step ठीक लीचे third step बहुत ही easy है अभी इसे अभी solve करना है third step में third step complete complete the square ठीक है अभी 5 by 6 whole of square minus 5 by 3 x ठीक है इसे अगर आप ध्यान से calculate करें तो दिखिए यह आपका इस तरह से हो जाएगा x whole of square ठीक है minus इसे अगर हम लिखे हैं तो यह 2 into 5 by 3 into x plus 5 by 6 whole of square यह आपका a minus b का whole of square बन रहा है x square minus 2 and 2 से multiply and 2 से divide ठीक है 2, 3, 0, 6 हो जाएगा आपका ठीक है तो a square plus b square minus 2 a आपका x है so x and b यानि कि 5 by 6 5 by 3, 2, 0, 6 हो जाएगा आपका यह a minus b का whole of square की identity आपके यहां पर बन गई है तो आप यहां पे लिख सकते हैं x minus 5 by 6 whole of square and आपका यहां पर minus 5 by 6 whole of square plus 2 by 3 equals to 0 ओके अगर आपको यह समझ में नहीं आता है तो आप directly कर सकते हैं यहां पर x square minus में जो भी है तो minus के साथ में यहां पर यह x square यानि कि x minus है तो minus के साथ आपकी identity बनेगी 5 by 6 whole of square अभी इसको के वाल calculate करना है calculate करना है देखें देखें x minus 5 by 6 whole of square minus 5 by 5 is a 25 6 is a 36 plus 2 by 3 equals to 0 that applies x minus 5 by 6 whole of square minus l-simpling के कितना आपका 36 ही आपका क्योंकि 3 के table में 36 आता है 36 divide करेगा तो खेवल 1 बचेगा 1 25 को multiplied करेगा तो 25 ही रहेगा plus 3 3 2 is a 6 12 times में 12 2 को multiply करेगा then 12 to the 24 equals to 0 हो जाएगा आपका अभी दिखें x minus 5 by 6 whole of square minus 25 and 24 subtract होके only 1 and divide में 36 equals to 0 ही आपका 36 को हम another side पे क्या करेंगे transform करेंगे x minus 5 by 6 whole of square equals to 1 by 36 अभी square को हम another side पे कर देंगे तो दिखें x minus 5 by 6 equals to जब भी square another side पे then plus minus के साथ में वो root में convert हो जाता है अभी दिखें इसको root से बाहर के से out करेंगे x minus 5 by 6 equals to plus minus under root 1 इसको लिख सकते हैं 6 into 6 तभी यह बाहर आ जाएगा आपका ठीक है so यह आपका जाएगा x minus 5 by 6 equals to plus minus 1 by 6 अभी हम इसके क्या find करने है root find करने हैं तो एक one time हम इसको positive के साथ and one time negative के साथ में solve करेंगे when x minus 5 by 6 equals to 1 by 6 and another when x minus 5 by 6 equals to negative 1 by 6 one time positive and one time negative के साथ में हम इसे क्या करेंगे solve करेंगे solve करेंगे minus 5 by 6 another side हो जाएगा तो plus हो जाएगा आने कि x equals to 1 by 6 plus 5 by 6 denominator से होते हैं तो हम उसको one time note down कर लेते हैं we have one plus five okay x equals to one और five equals to six by six cancel हो गया so x की value यहां से कितनी आ जाएगे आपकी one आ जाएगे another हम solve कर लेते हैं minus five by six another side पो जाएगा then x equals to one by six minus and यह positive हो जाएगा five by six आपका okay अभी दिखिए x equals to denominator से हैं मैं one time note करेंगे minus one plus five subtract हो जाएगा x equals to five seven subtract then four by six two to the two three is the x equals to यहां से कितना आपका आ जाएगा two by three आ जाएगा ठीक है यह आपका second root की value आ जाएगी ठीक है तो completing the square method सिर्फ इतना साही है three steps का आपको three step में swap करना है इसको ठीक है बहुत easy है practice करिएगा बहुत अच्छे से समझ में आएगा first step है अगर आपका जो x square का coefficient है वो one के equal नहीं है तो हम divide कर देंगे उसी coefficient से जो जैसे यहाँ पर three है तो three से divide कर देंगे और equation को complete divide करने के बाद x square के coefficient को one के equal कर देंगे second step में क्या करेंगे जो आपका B होगा यानिकि x का coefficient उसका half करेंगे ठीक है half करेंगे and then whole of square को हम add भी करेंगे subscribe भी कर देंगे उसके after बस in three steps से हम complete the square पना लेंगे and then calculate कर लेंगे बहुत easy method है आपका ठीक है आप practice करेंगे तो आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा I hope आपको exercise 4.3 introduction part बहुत अच्छे से समझ में आया होगा if आपको नहीं कुछ भी नहीं समझ में आया है तो आप comment box में comment करके मुझसे पोच सकते हैं and if आपको मेरे वीडियो पसंद आती है then please मेरे वीडियो को like करें and channel को subscribe करने ना भूलें bell icon को भी प्रेस कर लें ताकि आपको आने वाले notification सबसे पहले मिल सकें thank you